नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। 26 October 2023 के economictimes के एनालिसिस में आपका स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं एक करके सारा न्यूज़। पहला news, Diwali bumper dozen IPO set to light up the last street soon. कुछ नहीं, छोटा सा न्यूज़ है कि अभी आने वाले टाइम में कई सारे आईपीओज आने वाले हैं, जिसमें से मैं पर्सनली जो वेट कर रहा हूँ, एक टाटा टेक्नोलॉजीज़ का वेट कर रहा हूँ और एक डोम्स इंडस्ट्रीज़ का वेट कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो टाटा टेक्नोलॉजीज़ आप सबको पता है कि टाटा का जो न्यू जो प्लेटफॉर्म है उसे भी ओन करता है। टाटा के जो शेयर होल्डर्स है टाटा मोटर्स, <clears throat> वो भी इसमें काफ़ी अच्छा लगभग 9.9% के आसपास शेयर्स होल्ड करते हैं। टीपीजी कैपिटल भी है। ऐसे टाइम में आईपीओ का आना, जब तक वो मार्केट ऑलरेडी थोड़ा डाउन है, क्या आपको नहीं लगता कि ये कंपनीज रिस्क ले रहे हैं? देखिए, ऐसा नहीं होता। इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का मेन डिमांड देखा जाता है। रिटेल इन्वेस्टर्स तो यार मतलब बहुत कम परसेंटेज होल्ड करते हैं अनफॉर्चुनेटली, बट मेरे और आपके जैसे लोग बहुत कम परसेंटेज होल्ड करते हैं मार्केट का। तो मेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो then is the time for the IPO, ठीक है। तो sentiments amongst institutional investors is optimistic, इसके कारण ये सब कंपनी जो है वो आईपीओ लेके आ रही है। नेक्स्ट जो जैसे देखिए कॉर्पोरेट गवर्नेंस रिलेटेड है। कॉर्पोरेट गवर्नेंस काफ़ी यू नो न्यूज़ में रहता है, चाहे वो आप you know transparency की बात कर लो, कॉर्पोरेट फ्रॉड्स वगैरह की बात कर लो, इनफैक्ट एग्जाम्स वगैरह के लिए भी आपके रिलेवेंट रहता है। या आप कोई you know अगर आप कोई सीए का एग्जाम दे रहे हो तो उसमें भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस का टॉपिक है, अगर आप upsc का एग्जाम दे रहे हो तो उसमें भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस का टॉपिक है। तो कॉर्पोरेट गवर्नेंस हमेशा न्यूज़ में रहता है। More independent directors get chair at high table, यानी कि आज के रेट में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स ज़्यादातर मैनेजिंग डायरेक्टर, सॉरी चेयरमैन बन रहे हैं बोर्ड के। तो ये चीज़ एक बहुत अच्छा है। अम, जैसे कि इन्फोसिस की बात करें तो के वी कामाथ जो है उन्होंने पोजीशन होल्ड किया। फिर Jio financial services, Asian Paints, Crompton Greaves, Tata Technologies, Axis Bank, Federal Bank, ये सारे कंपनीज ने अपने इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को ही चेयरमैन बनाया। देखिए जनरली जो चेयरमैन होते हैं वो मैनेजिंग डायरेक्टर हो जाते हैं। आपने सुना होगा ना कि एमडी एंड चेयरमैन, ठीक है, या सीएमडी तो पक्का ही सुना होगा आपने। तो ये ना कॉर्पोरेट गवर्नेंस को काफ़ी अपसेट कर रहा था, क्योंकि चेयरमैन जो है बोर्ड का, यानी कि जिसके पास ज़्यादा अथॉरिटी, जिसके पास ज़्यादा पावर है as compare to the board, वो खुद इंडिपेंडेंट नहीं है। तो वो अगर कोई डिसीजन लेगा तो वो सिर्फ कंपनी के बिहाफ पे सोचेगा, वो कभी भी शेयर होल्डर्स के बिहाफ पे नहीं सोचेगा। इसी चीज़ के लिए for better governance and transparency in the corporate system, There has come up a certain uh, this thing that the chairman and the MD should be different one. The MD obviously has to be uh, uh, मतलब full time director, but the chairman, if the company wants to follow a proper good governance policy, should have an independent director as the chairman. Next is दोस्तों, India considers Armenia more weapons, considers sending Armenia more weapon. देखिए, कॉकस, कॉकसस रीजन के जो प्लेयर्स है, जैसे कि आर्मेनिया, अजरबैजान, इनमें तो हमेशा लड़ाई होती रहती है, आपको भी पता है। अब इंडिया जो है आर्मेनिया को वेपन्स भेजना चाहेगा। देखिए, इंडिया ऐसा नहीं कि पर्सनली बहुत सपोर्ट करता है आर्मेनियन कॉज को और वगैरह वगैरह, नहीं। इंडिया ऑब्वियसली बिजनेस देख रहा है अपना, और इंडिया को, इंडिया के जो वेपन्स है वो जब आर्मेनिया के यू नो डिफेंस मिलिट्री वगैरह में टेस्ट हुए तो they were found to be very satisfactory, ठीक है। तो इसलिए आर्मेनियन गवर्नमेंट ने एक चीज़ बोला है कि हम इंडियन, इंडिया गवर्नमेंट से और भी प्रोक्योरमेंट करेंगे डिफेंस और मिलिट्री इक्विपमेंट्स का। ड्रोन्स वगैरह ले लो, सब चीज़ बोले कि हम इंडिया से प्रोक्योर करेंगे। आपने एक पिनाकी नाम का एक वो सुना होगा, यूएवी, तो आ, उसको अभी प्रोक्योरमेंट रहेगा क्योंकि वो आज के डेट में वॉर्स वगैरह में काफ़ी ज़्यादा काम आने लग गया, यूएवीज वगैरह। दोस्तों पिनाकी नहीं, पिनाका है, that's a multi barrel rocket launcher and anti tank missile rockets and ammunition. I mean Pinaka is the multi barrel rocket launcher. फिर Q S global M B A rankings आ चुकी है, जिसके लिए बहुत ही ज़्यादा वो लगा रहता है कि भाई आ, तो दोस्तों हम क्यू एस ग्लोबल रैंकिंग की बात कर रहे थे, Q S world global ranking, world university of global rankings 2024। उसमें क्या हुआ है कि हमारे जो तीन चार टॉप कॉलेजेस है, जैसे कि आई एम बैंगलोर बोलो, आई एम अहमदाबाद बोलो, आई एम कैलकाटा बोलो, आई एम आई एस बी बोलो हैदराबाद, तो इन्होंने अपना रैंकिंग जो है टॉप हंड्रेड में ले लिया है, जिसमें से आई एम बैंगलोर का रैंक इंप्रूव हुआ है, आई एम अहमदाबाद का रैंक थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है, आई एम कैलकाटा का रैंक थोड़ा सा इम्प्रूव हुआ है, और आई एम आई एस बी जो हैदराबाद है उसका रैंक वही का वही है। अ, फिर उसके बाद करें तो देखिए, ये ऐसा नहीं होता कि इसका मतलब आई एम बैंगलोर ज़्यादा अच्छा हो गया आई एम अहमदाबाद से, नहीं। देखिए ओवरऑल रैंकिंग हाँ ऑब्वियसली अच्छा हुआ है, बट आज भी कोई कोई एस्पेक्ट में माना जाता है कि भाई ये एंटरप्रेन्योरशिप के लिए ये कॉलेज बेटर है या फाइनेंस के लिए कॉलेज बेटर है। तो अगर आप कॉलेज चूज़ कर रहे हैं तो सिर्फ इस रैंकिंग के बेसिस पे मत जाइए, आप देखिए कि आपका पर्टिकुलरली क्या चीज़ का यू नो, आप स्पेशलाइजेशन करना चाहते हैं। अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप का स्पेशलाइजेशन करना चाहते हैं तो आपको एक डिफरेंट कॉलेज चूज़ करना पड़ेगा और उस रैंकिंग के हिसाब से फिर आपको कॉलेज चूज़ करना पड़ेगा। अगर आप देखोगे तो आई एम अहमदाबाद का अगर रैंक अगर आप देख रहे हो 53, but that is not the case for every, um, uh, you know criteria या एवरी मेट्रिक।
जैसे कि आई I am Bangalore की अगर आप बात करो तो आर ओ आई के बेसिस पे it has been rank thirty one, यानी कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, यानी कि जितना आप फीस पे कर रहे हो उससे उसके कंपैरिजन में आपको कितना क्या अपॉर्चुनिटीज मिल रहा है, तो उसका रैंक 31 है। तो ऐसे तो रैंक किसका, अ, अच्छा है, मतलब ऐसे रैंक आई I am Bangalore कितना 48। फिर सिमिलरली अगर आप बात करते हो कि एंटरप्रेन्योरशिप के लिए आई I am Ahmedabad का रैंक थर्टी थर्ड है एंड I S B का रैंक फोर्टी थर्ड है। बट अगर आप ग्लोबल रैंकिंग की बात करो तो वो 78 है I S B का और आई I am Ahmedabad का 53 है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ पर्टिकुलरली आपको किस चीज़ में स्पेशलाइजेशन करना है उसके हिसाब से आप रैंकिंग चेक करेंगे। नेक्स्ट is दोस्तों auditors of Adani companies get N F R A queries. देखिए ऑडिटर्स जितने भी अडानी कंपनीज के थे, जैसे कि अडानी पोर्ट हो गया, अडानी पावर हो गया, अडानी ग्रीन एनर्जी हो गया, ये सबको you know notices मिले। क्यों बोला जा रहा है कि ये रूटीन एक क्वालिटी इंस्पेक्शन है, ऐसा नहीं कि सिर्फ अडानी के कंपनीज को मिलेगा या मिला है, अलग अलग लिस्टेड कंपनीज को भी मिला है। तो इसके बेसिस पे क्या चलता है कि भाई आपके सारे कंप्लायंसेस ठीक से हो रहे हैं कि नहीं ऑडिटर्स के हिसाब से, और आप क्या कितना ट्रू एंड फेयर ओपिनियन बनाने में कितना हद तक क्या डीप जा रहे हो आप ऑडिट करते टाइम में। एक होता है कि भाई क्लाइंट मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन का अगर आप सीए कर रहे हो तो आप, आपको ऑब्वियसली पता होगा ये सब चीज़ कि एमआर जो रहता है मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन, आप उस पर कितना रिलाई करो वर्सेस आप खुद के you know आप ऑन फील्ड जाके आप कितने ऑडिट कर रहे हो। तो ये सब चीज़ों को लेके क्वालिटी चेक होता है, सो that कोई भी फ्रॉड ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो एकदम से आ जाए। अगर ऑडिटर अपने अप्रोच को बता रहे हो और अगर फिर भी you know regulator को लग रहा है, जैसे कि जो एन एफ आर ए अगर रेगुलेटर को लग रहा है कि नहीं ये ऑडिट प्रोसीजर ऐसे नहीं, थोड़ा सा हमें डिस मतलब you know थोड़ा डीप जाके वी नीड टू वेरीफाई कि भाई ठीक से चल रहा है कि नहीं, तो फिर वो एन एफ आर ए वैसे सजेशन देगा। और अगर ऑडिटर बोल रहा है कि नहीं मैं इतना डीप जा रहा हूँ, तो फिर एन एफ आर ए अभी तो कुछ नहीं बोलेगा, लेकिन जब फ्रॉड निकलेगा तब क्या बोलेगा कि भाई जब आप बोल रहे थे आप इतना डीप रहे तो ऑब्वियसली आपको तो ये तो पता चल जाना चाहिए था। You said that you are not dependent on management representation, then how come you did not find this sort of fraud. तो ऐसे होता है ये ऑडिट का प्रोसीजर्स। और एन एफ आर ए के बारे में बात करें तो एन एफ आर ए एक रेगुलेटर हो चुका है, आई सी आई के मतलब सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का। सी ए जो है वो एक इंस्टीट्यूट है, obviously it also regulates the code of conduct या practices by the C S, but N F R A proper regulator आ गया है जो कि ऑडिटर वगैरह को रेगुलेट करना चालू करेगा। फिर कपल ऑफ न्यूज़ दोस्तों स्टार्टअप से रिलेटेड है। एक तो debit cards losing out as UPI turns default mode on ecommerce. UPI जो है अब ई कॉमर्स का डिफॉल्ट मोड हो गया है। हाँ, बहुतों के लिए आज मैं भी अगर कोई ऑनलाइन पेमेंट करता हूँ तो मैं ज़्यादातर यूपीआई का यूज़ करता हूँ। तो डेबिट कार्ड्स वगैरह you know अगर इंसान के ब्लॉक भी पड़े रहते हैं तो वो रिन्यू नहीं कराते, यूपीआई के थ्रू ट्रांजैक्शन करते हैं, तो इससे क्या होता है डेबिट कार्ड के बिजनेसेस लूज होता है, मास्टर कार्ड, वीज़ा, इनके काफ़ी बिजनेसेस लूज हो रहे हैं। तो बट ठीक है, काफ़ी इन्होंने चार्ज किया भी है इंडियन मार्केट में, and UPI is obviously accessible to everyone and good for all, तो इसमें कोई प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए। Maharashtra notice to TCS over delay in onboarding. देखिए टीसीएस ने क्या किया, हैवी मतलब लगभग छः लाख के आसपास एम्प्लॉयज़ है टीसीएस के, और टीसीएस ने हर साल हैवी रिक्रूटमेंट किया है। इस बार भी टीसीएस ने बहुतों को ऑफर लेटर रोल किया है, बट अभी तक ऑनबोर्डिंग नहीं किया। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली आपको पता है डिमांड जो है वो काफ़ी कम हो चुका है मार्केट में इंटरनेशनली। आईटी कंपनीज, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बहुत बार बताया कि आईटी कंपनीज रेवेन्यू के लिए इतने ऑप्टिमिस्टिक ऑप्टिमिस्टिक नहीं है, तो वो क्या कर रहे हैं, आ, वो अपना you know last resort अपना रहे हैं जो कि कॉस्ट कटिंग हो गया। और कॉस्ट कटिंग सबसे पहला बात, एक कोई अगर सर्विस कंपनी होगा तो उसका कॉस्ट कटिंग सबसे पहले एम्प्लॉयज़ को टारगेट करेगा, तो वो अपने एम्प्लॉयज़ के स्ट्रेंथ को कम कर रहे हैं सो दैट उनके कॉस्ट का कुछ सेविंग हो। <clears throat> फिर उसके बाद days of free pass immunity over immunity over IT minister of states और Meta suit. Meta suit Meta suit मत यानी कि जो अभी मेटा के ऊपर लगभग um, कुछ केसेस हुए, थर्टी थ्री अटॉर्नी जनरल के सामने you know federal law suit file हुआ against Meta, thirty three attorney general ने फाइल किया है। एक्चुअली um, हुआ क्या कि मेटा ने कुछ कुछ कंटेंट uh, जो है इंटरनेट में दिखाए जो कि एडिक्टिव है चिल्ड्रन के लिए, एंड बोला जा रहा है कि भाई ये चिल्ड्रन के आप कंटेंट आप ऐसे नहीं दिखा सकते हो, सो uh, क्योंकि you know your platforms are use by children as well, and if you get them addicted and if you make them addicted that is not good for your good for their health, their wellbeing या उनके फ्यूचर के लिए भी, तो आप ऐसा नहीं कर सकते। तो सोचिए यूएस में लॉ अभी इतना स्ट्रांग है कि मेटा ऐसे कंटेंट भी नहीं दिखा सकता which are addictive in nature, ठीक है, स्पेशली टू चिल्ड्रन। और इधर अगर मेटा को थोड़ा बहुत you know कंप्लायंसेस करने पड़ रहे हैं अपने फेक न्यूज़ को हटाने के लिए, तो, तो इंडिया में मेटा बोलता है मैं कैसे करूँगा, I want that safe harbour clause in your law. तो सोचिए कितना डिफरेंस है इंडिया और यूएस के लॉज में, फिर भी ये कंपनीज जो है इंडिया के लॉज को मानने के लिए तैयार नहीं होती कभी कभी। बट ठीक है, अब तो धीरे धीरे करके you know they are also accepting it that India में अगर फंक्शन करना है तो इंडिया के लॉज के साथ ही करना पड़ेगा। नेक्स्ट दोस्तों, polish diamonds rate rates crack 35% in in a month to touch 2004 level. देखिए हो क्या रहा है, अलग अलग रीजंस के कारण, जैसे कि यूएस recession बोल लीजिए, या रशिया से जो डायमंड इंपोर्ट कर रहे हैं हम फ्यू, मतलब प्रॉपर स्टोन के फॉर्म में, उसके इंपोर्ट में कर्व्स लग गए और लैब ग्रोन डायमंड्स बढ़ गए। तो ये सब कुछ रीजंस के कारण क्या हो रहा है कि जो ओरिजिनल डायमंड, जो ओरिजिनल डायमंड यानी कि नेचुरल डायमंड की वैल्यू कम होती जा रही है। बोला जा रहा है कि लास्ट मंथ ही 35% के आसपास फॉल देखने को मिला है और उसके रीजंस यही सब जो मैंने अभी आपको बताया है। पहले क्या होता था कि जब रशिया से अगर कोई डायमंड इंपोर्ट होता था और वो इंडिया के मतलब जो मेन हब है सूरत, उधर अगर कट और पॉलिश होके बाहर एक्सपोर्ट हो रहा है, यानी कि नॉर्थ अमेरिका या मतलब कोई भी वेस्टर्न कंट्रीज़ या मिडिल ईस्ट कंट्रीज़, तो उसमें ये लॉ लगता था कि क्योंकि major polishing and cutting India में ये चीज़ हुआ है तो we would assume that it has been imported from India. G seven countries ने क्या किया, रशिया के ऊपर कर्व लगाने के लिए ऐसा लॉ लेके आया कि भाई अब अगर कट और पॉलिश भले ही इंडिया में हो, लेकिन हम ये चीज़ देखेंगे कि ये जो स्टोन है जो प्रॉपर रॉ फॉर्म में एक्सट्रैक्ट कहाँ से हुआ था, जिस कंट्री से वो एक्सट्रैक्ट हुआ था हम मान लेंगे उसी कंट्री से हम इंपोर्ट कर रहे हैं। यानी कि इनका टारगेट क्या था, रशिया। अब रशिया से क्योंकि ये you know trading का वो कर रहे थे, सैंक्शंस लगा रहे थे, तो इसीलिए अब इन्होंने रीज़न भी ढूंढ लिया कि भाई हम इंडिया से इंपोर्ट इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि इंडिया रशिया से लेता है एंड वी आर अज्यूमिंग कि भाई वो रशिया का ही माल हम कंज्यूम कर रहे हैं, तो रशिया का तो माल हम नहीं कंज्यूम करेंगे। तो इस चीज़ के कारण ऑब्वियसली देखिए ट्रेडर्स को बहुत मुश्किल हो जाता है ना कि भाई डिफ्रेंशिएट करने के लिए कि ये रशिया का डायमंड है, ये इंडिया का डायमंड है, ये अफ्रीका का डायमंड है, ऐसे मुश्किल हो जाता है। आपको एक बार डायमंड कट पॉलिश हो गया तो फिर वो पता नहीं चलता कहाँ से इंपोर्ट हुआ है। So that is the thing. Obviously देखिए लैब ग्रोन डायमंड्स भी अच्छा रिप्लेसमेंट आ चुके हैं जिसमें डिफ्रेंशिएट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और डायमंड्स वगैरह की वैल्यू मुझे नहीं लगता कि आने वाले टाइम में you know कभी भी कभी भी ग्रो करेगा उतना। Diamond is just just an artificial demand which has been made up. तो um, इसके वैल्यूएशंस के पर्सपेक्टिव से तो काफ़ी डिबेट चल चुकी है, ना ट्रांसपेरेंसी है, ना कोई कंसिस्टेंसी है, ना कोई कोरिलेशन है कोई बड़े मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स के साथ। यही सब ग्लोबल recession आ जाता है तो डायमंड के प्राइसेस कम हो जाते हैं, थोड़ा अच्छा हो जाता है इकोनॉमिक तो डायमंड के प्राइसेस बढ़ जाते हैं। I mean that is it, no proper logical correlation नहीं है डायमंड के साथ। फिर आज ये लास्ट न्यूज़ दोस्तों, five G based F T F F W A services can be a game changer for Jio Airtel. देखिए फिक्स्ड वायरलेस एक्सेस ये क्या है ना कि जब भी अगर आप कोई you know fixed wireless access वगैरह इंस्टॉल कर रहे हो तो उसमें होता क्या है कि ये सब ना ये इंस्टॉल होते हैं छोटे मोटे जगह पे जहाँ पे फाइबराइजेशन बहुत मुश्किल है। पहली बात तो ये, या तो जहाँ पे फाइबराइजेशन का कोई सेंस नहीं बनता। इसके बदले छोटे छोटे डिवाइसेस इंस्टॉल होते हैं जो कि आपको सेम स्पीड देंगे जितना एक फाइबर का स्पीड, फाइबर नेटवर्क का स्पीड रहेगा। जो ऑप्टिकल फाइबर होता है ना, जियो फाइबर है, टाटा फाइबर, आपने सुना ही होगा आपके इंटरनेट कनेक्शंस के लिए, वो सेम स्पीड के साथ आपके F T F W A चीज़ जो है वो डिवाइसेस वो इंस्टॉल हो जाएंगे और आपको same services. So it can be game changer for you know for the growth of five G. So that's it from my side दोस्तों, हैव अ नाइस डे।